नमस्कार, प्रणाम। आप सभी सहारा निवेशकों एवं जमाकर्ताओं का एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में आपके अपने YouTube channel information with PK पर। सो सभी सहारा निवेशकों के लिए 2024 में बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। काफ़ी बड़ी अपडेट्स आ चुकी है सहारा रिफंड पोर्टल पर। जो भी आप लोगों का पैसा फंसा हुआ है, जिन लोगों ने क्लेम किया है या ना किया है, उनके लिए काफ़ी बड़ी अपडेट्स आ चुकी है। अब हर निवेशक की बल्ले बल्ले होने वाली है, कोई भी पैसे की चिंता नहीं रहने वाली है। काफ़ी बड़े कदम उठाए गए हैं केंद्र सरकार की तरफ से। काफ़ी नई अपडेट्स आ चुकी है, नई घोषणा की गई है, नए नियम लागू किए गए हैं। तो आइए जानते हैं क्या बड़ी खुशखबरी आई हुई है। सहारा रिफंड पोर्टल के तहत काफ़ी बड़ी अपडेट आई हुई है, तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। अगर आपका पैसा सहारा इंडिया के अंतर्गत फंसा हुआ है, आपका पैसा अभी तक नहीं मिला हुआ है, तो इस वीडियो को एंड तक बात कीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि कृपया चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे इस प्रकार की आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके। तो आपका बिना समय गवाए हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आपका पैसा सहारा इंडिया के अंतर्गत फंसा हुआ है। सहारा की चारों सोसाइटियों में से अगर किसी में भी आपका पैसा फंसा हुआ है और आपने आवेदन किया है सहारा रिफंड पोर्टल के माध्यम से, ऐसी स्थिति में आपका फार्म रिजेक्ट हो गया है या फार्म वेरीफाइड नहीं हुआ है या आपके पर डेफिशिएंसी कम्युनिकेटेड जैसी समस्या का मैसेज आ चुका है या अदर प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही है स्टेटस चेक करने के दौरान आईटीआर जो मैटर है आईटीआर वाला, या किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स है, तो इस वीडियो को अवश्य देखिएगा। तो दोस्तों, सहारा निवेशकों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट ये आ चुकी है कि 2024 में जो बड़ी खुशखबरी आप सभी को देखने को मिलने वाली है, उसके लिए काफ़ी बड़े फैसले लिए गए हैं जो कि हम आप सभी को बताने वाले हैं। नंबर एक, आप सभी का जो स्टेटस है उस पर काफ़ी बदलाव होने वाला है। नंबर दो, जो आपके डेफिशिएंसी कम्युनिकेटेड मैसेज आए हुए हैं वो हटने वाले हैं। नंबर तीन, आप सभी का जो पैसा है वो अब जल्द से जल्द मिलने वाला है क्योंकि काफ़ी दिनों से पैसा फंसा हुआ है। नंबर चार, जो आप लोगों की पैसे की जो फेज वाइज भुगतान हो रहा है उस पर काफ़ी चर्चा की गई है। फेज वाइज भुगतान नहीं होगा, भुगतान की प्रक्रिया में काफ़ी बड़ा बदलाव किया गया है। नंबर पाँच यह है, भुगतान जल्द से जल्द किया जाए पोर्टल के माध्यम से, ये बड़ी अपडेट आई हुई है। तो इस प्रकार से पांच बड़े फैसले थे। तो दोस्तों, आज की जो बड़ी अपडेट इसीलिए हम लेकर के आए हुए थे, वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट आज की रहने वाली थी। तो दोस्तों, काफ़ी बड़े अपडेट्स किए हैं सभी सहारा निवेशकों के लिए। अगर ऐसे वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।